Hello guys, welcome to Sameerpk Tech में गाइज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कुछ डिस्ट्रीब्यूटरों का ujjwala installation pending है, बट वो SDMS में नहीं show कर रहा है। कुछ इंस्टॉलेशन show कर रहा है बट कुछ नहीं show कर रहा। तो जो नहीं show कर रहा है उसको कैसे देखेंगे और उसको कैसे क्लियर करेंगे। और गाइज साथ में ये भी बताऊंगी कि पुराना से पुराना बैकलॉग है अगर उसको कैसे देखेंगे और उसको कैसे क्लियर करेंगे। तो सारा प्रोसेस गाइज इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि ये बैकलॉग एंड इंस्टॉलेशन कैसे देखेंगे और उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो गाइज आगे से बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑन कर लें कि वीडियो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो गाइज सबसे पहले हम SDMS में देख लेते हैं किस तरह इंस्टॉलेशन show कर रहा है। तो SDMS लॉगिन करने के बाद आपको सेल्स ऑर्डर पे जाना है, यहाँ पे आप इनवॉइस सर्च पे जाएं या फिर बल्क कंफर्म डिलीवरी पे जाएं। यहाँ पे देखिए ये दो show कर रहे हैं इंस्टॉलेशन, यहाँ पे इंस्टॉलेशन लिखा है, ये देखिए इंस्टॉलेशन ऑर्डर यहाँ पे सारा दिख रहा है, बट अभी और एक्स्ट्रा है बट यहाँ पे नहीं show कर रहे हैं, तो उसको कैसे देखना है तो उसके लिए गाइज चलिए अभी हम सर्च करके भी दिखाई दे रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे सर्च पे जाना और यहाँ पे आपको सेल्स ऑर्डर के नीचे आपको ऑर्डर सब टाइप में इंस्टॉलेशन ऑर्डर क्लिक करके इंटर दबाएंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, जो भी एक दो तीन जो भी होगा आपका जितना भी होगा तो यहाँ पे show कर जाएगा। ये देखिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन ये इतना show कर रहा है, ये दो है। इसकी आप सेटिंग पे जाके काउंट रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे देख देख लिया। इसके बाद अब जो नहीं show कर रहा उसको कैसे देखना है, और ये चलिए बल्क कंफर्म डिलीवरी पे भी हमने चेक कर लिया, वहाँ पे भी यही दो ही दे रहा है, इससे एक्स्ट्रा नहीं दे रहा है। ये ये देख लीजिए इंस्टॉलेशन ऑर्डर, तो यहाँ पे भी यही दो दे रहा है, ठीक है। बट कुछ कस्टमरों की प्रॉब्लम थी, यानी डिस्ट्रीब्यूटरों की कमेंट करके पूछ रहे थे, तो ये वीडियो उनके लिए है, तो आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो उसके लिए गाइज आपको करना क्या है, आपको अपने सिस्टम में Partner Portal यानी जो Partner Portal होता है, यहाँ पे आप देख लीजिए तीन दे रहा है बट SDMS में दो ही दे रहा है। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि आप दो दे रहा है, ठीक है। तो अब ये तीन को कैसे वहाँ पे SDMS हम चेक करेंगे, तो आपको गाइज करना क्या है, आपको अपने सिस्टम में Partner Portal लॉगिन कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे Partner Portal, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दूँ, वहाँ जाके आप ओपन कर लीजिएगा। इसका आईडी पासवर्ड जैसे SDMS लॉगिन करते हैं वही आईडी पासवर्ड से इसको लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद आपको बीआई रिपोर्ट पे क्लिक करना है। बीआई रिपोर्ट पे क्लिक करने के आप यहाँ पे डैशबोर्ड में क्लिक करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे और इस तरह का यहाँ पे पेज ओपन हो गया आएगा। जैसे आएगा इसके बाद आपको बैकलॉग मॉनिटरिंग रिपोर्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे आप, यहाँ से आप इंस्टॉलेशन भी देख सकते हैं और आप अपना बैकलॉग भी देख सकते हैं। पुराना से पुराना आपका बैकलॉग कभी-कभी SDMS में नहीं show कर रहा है तो यहाँ से आप देख सकते हैं, उसके सेल्स ऑर्डर से वहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे डेट वाइज का ऑप्शन है। इसके बाद यहाँ पे बैकलॉग डेज का है और बैकलॉग नंबर का है। तो चलिए हम ये डेज वाला है, डेज पे पर डे के हिसाब से है, जो डेट है उसके हिसाब जितने बैकलॉग था वो दे रहा है। इसके बाद नंबर के हिसाब से देखना तो नंबर पे हम क्लिक करके अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे नंबर आ जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे सारा कुछ ओपनिंग हो गया, बैकलॉग हो गया, रिसीव हो गया, ये सारा कुछ कैंसिल बैकलॉग सब कुछ यहाँ पे दे रहा है। जितना भी आप इस तरह से ये नंबर वाला देख सकते हैं, यहाँ पे सारा कुछ दे रहा है। तो गाइज़ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसके बाद हम डेज पे हैं तो डेज पे क्लिक करेंगे बैकलॉग और अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा, मतलब वन मंथ का है तो वन मंथ का पूरा आ जाएगा, जिस भी मंथ का सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप किसी भी एक डेट पे जहाँ पे आप ब्लू कलर से नंबर दिख रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे, हाइपर लिंक है, यानी इसके आगे क्लिक करेंगे तो आपका ओपन होगा। किसी भी एक मतलब बैकलॉग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिटेल ओपन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि तीस तीस डेज का यानी तीस दिन का बैकलॉग यहाँ पे शो कर रही है। इंस्टॉलेशन है तीस दिन का, बहुत पुराना हो चुका है ये इंस्टॉलेशन। अगर यहाँ पे रिफिल का होता तो रिफिल का भी शो करता, बट अभी ये इंस्टॉलेशन का तो इंस्टॉलेशन का भी शो कर रहा है। ठीक है, यहाँ पे देख पा रहे हैं सेल्स ऑर्डर उसका। इसके बाद यहाँ पे दस से बीस दिन का भी है, दस से बीस दिन का सिलेक्ट करेंगे, दस से बीस दिन में जितने भी, यानी रिफिल का है तो रिफिल का शो कर रहा है, यहाँ पे एक रिफिल का है तो ये रिफिल शो कर रहा है। ठीक है, इसके बाद पाँच से दस दिन का है, यानी दो से पाँच दिन का, तो दो से पाँच दिन में ये देखिए इतने बैकलॉग है। इसके बाद जीरो से दो दिन के बीच का है तो जीरो से दो दिन के बीच का इतना बैकलॉग है। ठीक है, अब हमें इंस्टॉलेशन अपना देखना है तो इंस्टॉलेशन यहाँ पे आप देख लीजिए। तो यहाँ पे ये आपका जो ये ऑर्डर नंबर है, ये ऑर्डर नंबर को हमें कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी से, सेल्स ऑर्डर नंबर, और यहाँ पे हमें पेस्ट कर देना। तो यहाँ पे एक नंबर एक्स्ट्रा आएगा, यानी जो कॉपी किया हमने, ये देखिए यहाँ पे एक नंबर या दो नंबर जो भी है, तो इसको आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद इंटर दबाएंगे तो यहाँ पे उसकी डिटेल आ जाएगी, यानी जो भी इंस्टॉलेशन ये बैकलॉग है जो भी है, ये डिटेल इस तरह से आ जाएगी। ये देखिए यहाँ पे सेल्स ऑर्डर नंबर हो गया, उसका जो जिस डेट का था वो डेट आ जाएगी, रेट आ जाएगा, और यहाँ पे कस्टमर का नेम, उसका एड्रेस, हस्बैंड नेम, सारा कुछ आ जाएगा। इसके बाद हम सेल्स ऑर्डर नेम पे या फिर हम इनवॉइस नंबर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट होगा प्रोडक्ट का आ जाएगा। इसके बाद हम सेल्स ऑर्डर नंबर पे क्लिक करेंगे और इसको हम प्रिंट कर सकते हैं, यानी प्रिंट इनवॉइस पे क्लिक करेंगे तो ये प्रिंट कर लेंगे। इसके बाद हम इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे बार कोड द्वारा बार कोड स्कैन करा के हम इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। प्रिंट निकालने के बाद कस्टमर के घर जाके हम उसका इंस्टॉलेशन किचन की और जो भी आ, आ, वो है वो डिटेल सबमिट करने के बाद हम उसका इंस्टॉलेशन कंफर्म कर देंगे। तो इस तरह से आप जितना भी इंस्टॉलेशन है आप निकाल सकते हैं जो SDMS में नहीं शो कर रहा है। बैकलॉग भी इस तरह से आप निकाल सकते हैं। और इसके पहले भी मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ बीआई रिपोर्ट से रिलेटेड, वो भी चैनल पे आपको मिल जाएंगे।
ये देखिए यहाँ पे जितने भी दिन का है, दो से तीन दिन का जो भी है इंस्टॉलेशन, इस तरह से आप सभी को सर्च कर सकते हैं, ठीक है। इसमें अगर गाइज कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके WhatsApp group पे ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और गाइज आप लोगों से हम्बल हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ऑन करना भी ना भूलें। तो ये देखिए इस तरह से सारा कुछ प्रोसेस रहा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए ये और इंस्टॉलेशन था, उसको भी सेम प्रोसेस की तरह इस तरह भी देख सकते हैं और इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। अगर बैकलॉग होता यानी रिफिल का होता तो वो भी कर सकते थे। ये रहा। और कोई प्रॉब्लम आए कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.